Jai Mata Di doston, आपको और आपके परिवार को नवरात्रि के इस पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसे कि आप लोग अवगत हैं, माता दुर्गा के नव रूप हैं। नवरात्रि में उनके इन नव रूपों का पूजा अर्चना ध्यान किया जाता है। तो आइए आज हम इस वीडियो में यही सुनने वाले हैं कि माता ने कब कब और कैसे कैसे नव रूप धारण करे, उनके इन नव रूपों का क्या महत्व है। तो सबसे पहले हम माँ दुर्गा के नव रूपों की स्तुति करते हैं। ओम श्री दुर्गाय नमः। प्रथमं शैलपुत्रीति, द्वितीयं ब्रह्मचारिणी, तृतीयं चंद्रघंटेति कूष्मांडेति चतुर्थकं, पंचम स्कंद मातेति, षष्ठं कात्यायनीति च, सप्तम कालरात्रिश्च महागौरीति चाष्टमं, नवम सिद्धिदात्री च नवदुर्गाः प्रकीर्तिताः। नवरात्रि में माता दुर्गा के नौ रूपों को पूजा जाता है। माता दुर्गा के इन सभी नौ रूपों का अपना अलग अलग महत्व है। माता के प्रथम रूप को शैलपुत्री, दूसरे को ब्रह्मचारिणी, तीसरे को चंद्रघंटा, चौथे को कूष्मांडा, पांचवे को स्कंद माता, छठे को कात्यायनी, सातवें को कालरात्रि, आठवें को महागौरी तथा नौवें रूप को सिद्धिदात्री कहा जाता है। तो आइए हम माता के इन नौ रूपों को बारी बारी नौ रूपों की कथा का श्रवण करते हैं। तो माता का सबसे पहला रूप है शैलपुत्री। वंदे वांछित लाभाय चंद्रार्धकृत शेखराम वृषारूढ़ाम शूलधराम शैलपुत्रीम यशस्विनीम। माँ दुर्गा का पहला स्वरूप शैलपुत्री का है। पर्वतराज हिमालय के यहाँ पुत्री के रूप में उत्पन्न होने के कारण इनको शैलपुत्री कहा गया। यह वृषभ पर आरूढ़ दाहिने हाथ में त्रिशूल और बाएं हाथ में पुष्प कमल धारण किए हुए हैं। यह नव दुर्गाओं में प्रथम दुर्गा है। नवरात्रि पूजन में पहले दिन इन्हीं का पूजन होता है। प्रथम दिन की पूजा में योगी जन अपने मन को मूलाधार चक्र में स्थित करते हैं। यहीं से उनकी योग साधना शुरू होती है। माता का दूसरा रूप है ब्रह्मचारिणी। दधाना करपद्याभ्याम क्षमाला कमंडलु देवी प्रसीदतु मयि ब्रह्मचारिण्यनुत्तमा।
माँ दुर्गा की नौ शक्तियों में दूसरा स्वरूप ब्रह्मचारिणी का है। यहाँ ब्रह्मा शब्द का अर्थ तपस्या से है। ब्रह्मचारिणी का अर्थ हुआ तब तप की चारिणी यानी तप का आचरण करने वाली। ब्रह्मचारिणी देवी का स्वरूप पूर्ण ज्योतिर्मय एवं अत्यंत भव्य है। इनके बाएं हाथ में कमंडल और दाएं हाथ में जप की माला रहती है। माँ दुर्गा का यह स्वरूप भक्तों और सिद्धों को अनंत फल प्रदान करने वाला है। इनकी उपासना से मनुष्य में तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार और संयम की वृद्धि होती है। दुर्गा पूजा के दूसरे दिन इन्हीं की उपासना की जाती है। इस दिन साधक का मन स्वाधिष्ठान चक्र में स्थित होता है। इस चक्र में अवस्थित मन वाला योगी उनकी कृपा और भक्ति प्राप्त करता है। माता का तीसरा रूप चंद्र घंटा है। पिंडज प्रवर पिंडज प्रवरारूढ़ा चंड कोपास्त्र कैर्युता प्रसादम तनुते मह्यम चंद्र घंटेति विश्रुता। माँ दुर्गा की तीसरी शक्ति का नाम चंद्र घंटा है। नवरात्र उपासना में तीसरे दिन इन्हीं के विग्रह का पूजन व आराधना की जाती है। इनका स्वरूप परम शांतिदायक और कल्याणकारी है। इनके मस्तक में घंटे के आकार का अर्ध चंद्र है। इसी कारण इन देवी का नाम चंद्र घंटा पड़ा। इनके शरीर का रंग स्वर्ण के समान चमकीला है। इनका वाहन सिंह है। हमें चाहिए कि हम मन, वचन, कर्म और शरीर से शुद्ध होकर विधि विधान के अनुसार माँ चंद्रघंटा की शरण लेकर उनकी उपासना व आराधना में तत्पर हो जाएं। इनकी उपासना से हम समस्त सांसारिक कष्टों से छूटकर सहज ही परम पद के अधिकारी बन सकते हैं। माता का चौथा रूप है कूष्मांडा। सुरा संपूर्ण कलसम रुधिराप्लुतमेव च दधाना हस्तपद्याभ्यम कूष्मांडा शुभदास्तु मे। माता दुर्गा के चौथे स्वरूप का नाम कूष्मांडा है। अपनी मंद हल्की हंसी द्वारा ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण इनका नाम कूष्मांडा पड़ा। नवरात्रों में चौथे दिन कूष्मांडा देवी के स्वरूप की उपासना की जाती है। इस दिन साधक का मन अनाहत चक्र में स्थित होता है। अतः पवित्र मन से पूजा उपासना के कार्य में लगना चाहिए। माँ की उपासना मनुष्य को स्वाभाविक रूप से भवसागर से पार उतारने के लिए सुगम और श्रेयस्कर मार्ग है। माता कूष्मांडा की उपासना मनुष्य को अधिव्याधियों से विमुक्त करके उसे सुख, समृद्धि और उन्नति की ओर ले जाती है। अतः अपनी लौकिक परलौकिक उन्नति चाहने वालों को कूष्मांडा की उपासना में हमेशा तत्पर रहना चाहिए।
माँ दुर्गा के पांचवें रूप का नाम है स्कंद माता। सिंहासन गता नित्यम पद्याश्रित करद्वया शुभदास्तु सदा देवी स्कंद माता यशस्विनी। माँ दुर्गा के पांचवें स्वरूप को स्कंद माता कहा जाता है। ये भगवान स्कंद कुमार कार्तिकेय के नाम से भी जाने जाती हैं। इन्हीं भगवान स्कंद अर्थात कार्तिकेय की माता होने के कारण माँ दुर्गा के इस पांचवें स्वरूप को स्कंद माता के नाम से जाना जाता है। इनकी उपासना नवरात्रि पूजा के पांचवें दिन की जाती है। इस दिन साधक का मन विशुद्ध चक्र में स्थित रहता है। इनका वर्णन शुभ है। ये कमल में आसन पर विराजमान है, इसीलिए इन्हें पद्मासन देवी भी कहा जाता है। इनका वाहन भी सिंह है। नवरात्रि पूजन के पांचवें दिन का शास्त्रों में पुष्पक महत्व बताया गया है। इस चक्र में अवस्थित रहने वाले साधक की समस्त बाह्य क्रियाएं एवं चित्र वृत्तियों का लोप हो जाता है। माता का छठवां रूप कात्यायनी है। चंद्रहासोज्ज्वल करा साइलवर वाहना कात्यायनी शुभम दद्या देवी दानवघातिनी। माँ दुर्गा के छठे स्वरूप को कात्यायनी कहते हैं। कात्यायनी महर्षि कात्यायन की कठिन तपस्या से प्रसन्न होकर उनकी इच्छानुसार उनके यहाँ पुत्री के रूप में पैदा हुई थी। महर्षि कात्यायन ने सर्वप्रथम इनकी पूजा की थी, इसीलिए ये कात्यायनी के नाम से प्रसिद्ध हुई। माँ कात्यायनी अमोद्य फलदायिनी है। दुर्गा पूजा के छठे दिन इनके स्वरूप की पूजा की जाती है। इस दिन साधक का मन आज्ञा चक्र में स्थित रहता है। योग साधना में इस आज्ञा चक्र का अत्यंत ही महत्वपूर्ण स्थान है। इस चक्र में स्थित मन वाला साधक माँ कात्यायनी के चरणों में अपना सब कुछ न्यौछावर कर देता है। भक्तों को सहज भाव से माँ कात्यायनी के दर्शन प्राप्त होते हैं। इनका साधक इस लोक में रहते हुए भी अलौकिक तेज से युक्त होता है। माता का सातवां रूप है कालरात्रि। एक वेनी जपा कर्णपुरा नग्ना खरा स्थिता लंबोष्ठि कर्णिकाकड़ी तैल्या भक्त्य शरीरनी वाम पादोल्लसल्लोल हलकांटक भूषणा वर्धन मूर्ध ध्वजा कृष्णा कालरात्रिर्भयंकरी। माँ दुर्गा के सातवें स्वरूप को कालरात्रि कहा जाता है। माँ कालरात्रि का स्वरूप देखने में अत्यंत भयानक है, लेकिन ये सदैव शुभ फल देने वाली मानी जाती हैं, इसीलिए इन्हें शुभंकरी भी कहा जाता है। दुर्गा पूजा के सातवें दिन माँ कालरात्रि की पूजा का विधान है। इस दिन साधक का मन सहस्त्रार चक्र में स्थित रहता है। उनके लिए ब्रह्मांड की समस्त सिद्धियों के द्वार खुलने लगते हैं।
इस चक्र में स्थित साधक का मन पूर्णतः माँ कालरात्रि के स्वरूप में अवस्थित रहता है। माँ कालरात्रि दुष्टों का विनाश और ग्रह बाधाओं को दूर करने वाली है, जिससे साधक भयमुक्त हो जाता है। माँ दुर्गा के आठवें रूप का नाम है महागौरी। श्वेते वृषे समरूढ़ा श्वेतांबर धरा शुचः महागौरी शुभम दद्यान महादेव प्रमोददा। माँ दुर्गा का आठवां स्वरूप महागौरी है। दुर्गा पूजा के आठवें दिन महागौरी की उपासना का विधान है। इनकी शक्ति अमोघ और फलदायिनी है। इनकी उपासना से भक्तों के सभी कलुष धुल जाते हैं। माता का नौवां और आखिरी स्वरूप है सिद्धिदात्री। सिद्ध गंधर्व यक्षाद्वैर सुरैर मरैरपि सेव्या माना सदा भूयात सिद्धिदा सिद्धिदायिनी। माँ दुर्गा की नौवीं शक्ति को सिद्धिदात्री कहते हैं। जैसा कि नाम से प्रकट है, ये सभी प्रकार की सिद्धियों को प्रदान करने वाली हैं। नव दुर्गाओं में माँ सिद्धिदात्री अंतिम है। इनकी उपासना के बाद भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। देवी के लिए बनाए नैवेद्य की थाली में भोग का सामान रखकर प्रार्थना करनी चाहिए। तो दोस्तों, माँ देवी के नव रूपों का वर्णन कुछ इस तरह से है। इस बार नवरात्रि के नौ दिन माँ देवी के इन सभी स्वरूपों का आवाहन कीजिए, श्लोकों के साथ उनके वंदन कीजिए, अर्चना पूजा कीजिए और उनका ध्यान कीजिए। तो आप सभी को हमारी तरफ से Jai Mata Di. वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही और वीडियोस की जानकारी के लिए। Jai Mata Di.